कॉंग्रेस की भारत जोडो यात्रा का आज तीसरा दिन यात्रा के बीश राहूल गांधी ने की प्रेस कॉंफेंस कहा बीजे पी आरेसेस ने देश में नफरत फेलाई भारत जोडो यात्रा उनकी खिलाव पारजोडो यात्रा में राहूल गांधी में पीजेपी रसेस पर हमला बोला बोले उनकी विचार धारा से देश को भारी नुकसान देश की भलाई के लिए लड़ना कॉंग्रेस का करतब कॉंग्रेस अध्यक्ष बनने की सवाल पर पहली बार बोले राहूल गांधी कहा कोई कन्फ्यूजन नहीं इंतजार करें जब होंगे चुनाव तो पता चल जाएगा विधान सबा चुनाओं से पहले चाथीजगर पहुंचे बीजेपी अध्यक जेपी नड़्डा राइपूर में निकाला रोच्शो कारेकर्ताओं को संबोधित किया 36 गड़ से जेपी नड़्डा ने राहूल गांधी और कॉम्रस पे साधा निशाना बोले कॉम्रस सिर्फ परिवार की पार्टी पहले परिवार को जोड़े फिर देश जोडने की बाद करें अधरबाद में असाम के मुखे मंत्री हिमन तब इस्विसर्मा ने शामा मंदिर का किया दौरा बोले जितने दिन सनातन रहेगा उतने दिन भारत रहेगा सियम हिमन तबिस्विसर्मा ने राहूल गांधी पनिशाना साधा बोले गलत समय गलत स्थान पर भारत यात्रा कर रहे है राहूल 1947 में ही जुड़ गया था भारत यूपी में मदर्सों के सर्वे को लेकर यूदी सरकार पर बढ़सी बीएसपी अभ्यक्ष मायवती कहा तुष्टी करण के नाम पर बीजेपी कर रही है मुस्लिमों को आतंकित करने का खेल यूपी के मदर्सों पर बीजेपी की है टेरी नजर खल गुजराद दोरे पर रहेंगे असलुदी नोवे सी शाम साथ बजे अमदबाद में जन सभा को संबूतित करेंगे दिली में शराब नीती को लेकर बीजेपीने के जिवाल सरकार के खिलाफ किया प्रदर्शन, डेपुटी सीएम, मैसी सूधिया को परखास्त करने की मार्क दिली के आजाब मार्केट में चार मंजिला निर्मान अदहीन बिल्डिंग गिरी, तीन मज़ूर घायल, कई लोग अभी दबे, बेस्मेंट में खुदाई से बिल्डिंग गिरने की आशंका गाज़ेबाद में पार्क में खिलने बच्चे पप इडबुल ने जानलेवा हमला किया, काटने के वज़े से चहरे पर आये 200 टाके यार के सिवान में महावीरी अखाड आशो भयात्रा पर हुआ पत्राव, असमाजिक तत्वों ने मस्जिद से पत्थर फेके घटना में दो पुलिस कर्मी घाय अलिगर्ण से सामने आई साम्प्रदाइक सोहार्थ की तस्वीर मुस्लिम परिवार ने घर में कराया देवी जागरण भजन पर परिवार की महिलाओं ने जम कर किया डांस हवन यग के बाद बाटा पसाथ मध्यपुदेश की राजगर में जोला चाप डॉक्ट्रो पर स्वास्त विभाग की कारवाई अवैद क्लिनिक सेंटर्स को बंद कराया यूपी के हमीरपोर में अवैद अस्लो पर चला रोड रोलर दोस्तों से जादा तमंजे नश्ट किये गए रूपी के देवरिया में शराप तसकर पर बड़ी कारवाई पिशासन ने 30 लाग की प्रॉपर्टी सब्त की वियार के आरा में डेपुटी सीम तेजस्वी आदव के सामने शिक्षक अभ्यार्थियों ने किया प्रदर्शन सुरक्षा कर्मी और ने शिक्षक अभ्यार्थियों को तेजस्वी आदव से मिलने से रोका नौड़ा में कुतों की काटने की बढ़ी घटनाउं से लोग डर गए हैं सोसाइटी के लोगोंने सीम योगी से सक्त नियम बनाने की मांग की है लगातार ओरी बारिश से करनाटक बेबस बैंगलोरू समेत आसपास के इलाकों में बाढ़ बारिश से कई घरों को ववा नुकसान प्रशासन का रेस्क्यू अपरेशन जारी अनन्द चदू दशी पर आज दी जारी बापा को विदाई विसर्जन से पहले लालबाग के दर्शन के लिए शद्धालू जूटे गणपती बापा मोरिया से गुंजा मुंबई शेह मुंबई की गिरगाउं चो पार्टी में गड़ेश विसर्जन के लिए सुरक्षा के पुक्ता इंतिजाम पूरी मुंबई में करीग 20,000 पुलिस करवी तैना ड्रोन कैमरे से नजर रखी जारी है महराश की डेपरी सीम देविद फड़नवीस ने अपने निवास पर गणईश पतीमा का किया विसर्जन फड़नवीस ने कहा कोरोना के बाद पहली बार मनाया जा रहा इतना बड़ा पार्ट मुंबई के जूँ बीचपाथ हाईलेंड से आए लोगों ने भगवान गड़ेश की मूर्ती को किया विसर्जित विसर्जन से पहले रीती रिवास से की पूजा अर्चना बिटन की महरानी टवीन यिजबेट गडी सेकिन का ची अंवे साल के अवन में निधन स्कोटलेंड के बालमोरिल कासल में कुईन नेली आखरस पूज Queen Elizabeth II के बाद उनके चार्ल्स बने बिड़ेन के नए राजा कल आधिकारी कारिकरम में शासन और शक्तियों का समाल लेंगे जिम्मा मारानी Elizabeth II के निधन पर दुनिया में शोक की लहर भारत में 11 सिकंबर को एक दिन का राज के शोक आधा जुका रहेगा ज़ंडा तोकियों में रक्षा मंतरी राजनास सेंगों के देश मंतरी एस जैशरंकर ने जैपान के पी-एम फुमियो किशिदा से की मुलाकात भारत जैपान के बीच सेंने अप्यासों पर बनी सहमती चाइना से जारी तनाव पर भीपुई बाइद